स्वच्छता के मामले में इंदौर तीन बार अव्वल रहा है और इसको लेकर प्रशासन के साथ साथ शहर के नागरिकों ने भी खूब प्रशंसा बटोरी है। लेकिन जहां एक तरफ इंदौर सफाई में नंबर वन रहा है, वहीं दूसरी ओर प्रदूषण के मामले में पीछे होते जा रहा है। दरअसल central pollution control board सीपीसीबी की ओर से रविवार को जारी हुए आंकड़ों के मुताबिक रविवार को इंदौर में प्रदूषण का स्तर दिल्ली से भी ज़्यादा था। देश के बड़े शहरों के प्रदूषण पर नज़र रखने वाला सीपीसीबी हर घंटे पॉल्यूशन इंडेक्स जारी करता है और उसी इंडेक्स के अनुसार इंदौर में प्रदूषण का स्तर रविवार सुबह 200 दर्ज किया गया था, जो कि सामान्य से दो गुना ज़्यादा है। वहीं रात आठ बजे तक ये आंकड़ा 220 तक पहुंच गया, जबकि इस दौरान दिल्ली के आनंद विहार और दिल्ली आईटीओ में प्रदूषण का स्तर क्रमशः 205 और 190 मापा गया। बता दें कि सीपीसीबी एक विशेष उपकरण के जरिए हवा में मौजूद रिस्पायरेबल सस्पेंडेड पर्टिकुलेट मैटर यानी आरएसपीएम की जांच करता है, जो कि धूल के छोटे-छोटे कण होते हैं जो सांस लेने के दौरान शरीर में प्रवेश कर गंभीर बीमारी का कारण बनते हैं। आरएसपीएम दो तरह के होते हैं, आरएसपीएम 10 और आरएसपीएम 2.5। इनकी मात्रा को माइक्रो क्यूबिक प्रति ग्राम में निकाला जाता है। सीपीसीबी पीएम टेन के आंकड़े जारी करता है और इसी के मुताबिक इंदौर में धूल के कण इतने ज़्यादा बढ़ गए हैं कि ये सांस लेने में परेशानी के साथ अन्य गंभीर बीमारी का कारण बन सकते हैं। प्रदूषण के स्तर की बात की जाए तो air quality index के अनुसार शून्य से पचास बेहतर, पचास से सौ संतोषजनक, सौ से दो सौ मध्यम, दो सौ से तीन सौ खराब, तीन सौ से चार सौ बहुत खराब और चार सौ से पाँच सौ गंभीर स्थिति मानी जाती है। इंदौर में प्रदूषण का स्तर 220 मापा गया, यानी कि इंदौर प्रदूषण के मामले में खराब स्थिति का सामना कर रहा है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.